अस्सलाम वालेकुम everyone, hope you all are doing well. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही डिलीशियस सी रेसिपी। तो ये रेसिपी बहुत ही क्विक झटपट रेसिपी है, ये बहुत ही जल्द बनकर तैयार हो जाती है। आप मेरी वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। I hope आप लोगों को मेरी रेसिपी बहुत अच्छे से समझ आएगी। तो चले चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे यूट्यूब चैनल को subscribe कर दीजिएगा और अपना फ़ीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा कमेंट्स बॉक्स में। अच्छा जी, तो इस रेसिपी को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले ली है पाँच से छः आलू, जिनको मैंने बॉईल कर लिया है और इनकी कटिंग कर ली है। उसी के साथ यहाँ पे मैंने दो प्याज और धनिए के पत्ते ले लिए हैं, जिनको मैंने क्रश करके डाल लिया है। उसी के साथ यहाँ पे मैं आपको स्पाइसेस मेंशन कर देती हूँ, वो स्पाइसेस मैंने इसके अंदर ऐड किए हैं, जिनमें सबसे पहले इसमें आता है नमक, उसके बाद यहाँ पे आता है chilli flakes, coriander powder, black pepper powder और उसी के साथ यहाँ पे मैंने टू टेबल स्पून के कॉर्नफ्लोर के ऐड किए हैं। ओके जी, तो स्पाइसेस डालने के बाद मिक्स it well, इसको अच्छी तरह से पीस लें। ओके जी, तो यहाँ पे हमारा मसाला जो हमने रेडी करना था वो हो गया है। अब हम इसको सर्कल शेप में aloo ke kabab की तरह रेडी करेंगे। जैसे हम कोई भी कबाब रेडी करते हैं, पहले उसका जो है हम छोटा सा पेड़ा लेते हैं और फिर हम इसको सर्कल शेप में प्रिपेयर कर लेते हैं, जैसा कि मैं आपको वीडियो में शो कर रही हूँ। ओके, तो अब जो हमारा रिमेनिंग मसाला बच गया है हम उसको भी टिक्कियाँ बनाकर रेडी कर देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सारे कबाब रेडी हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कि बहुत ही ज़बरदस्त जो है वो रेडी हुए हैं। ओके जी, तो अब हमने कोटिंग के लिए एक बैटर बना के रेडी कर लेना है, जिसके लिए सबसे पहले हाफ कप बेसन, अ पिंच ऑफ सॉल्ट, चुटकी भर नमक ऐड करना है और उसी के साथ हमने वन कप ऑफ वाटर यानी एक कप पानी का इसके अंदर डालकर इसको अच्छी तरह से मिक्स करके इसका थोड़ा थिक सा हमने जो है वो बैटर रेडी कर लेना है, जो इसकी कोटिंग के लिए यूज़ होगा। बेसन को यूज़ करने का एक पर्पज़ ये है कि ये टिक्कियों को टूटने नहीं देगा। ओके जी, तो अब यहाँ पे हमने एक पैन में ऑयल डाल लिया है। इस ऑयल को हमने थोड़ा सा गर्म कर लेना है। उसके बाद जो हमने अपने कबाब रेडी किए हैं उसको हम कोट करेंगे बेसन के बैटर से, देन फ्राई इट ऑल. आपने अच्छी तरह से फ्राई करना है, उसके सारे पार्ट, सारी साइड्स अच्छी तरह से फ्राई करनी है ताकि कोई भी पार्ट इसका जो है वो अनफ्राइड ना रहे। ओके जी, आप देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत जो है वो इनका कलर आया है, लाइट ब्राउन सा। ओके जी, तो अब हम इसको एक प्यारी सी प्लेट में सर्व करते हैं।
ओके जी तो यहाँ पे हमारी recipe अल्हम्दुलिल्लाह रेडी हो चुकी है। I hope आप लोगों को मेरी recipe अच्छे से समझ आई होगी। तो आप भी इसको एक दफ़ा बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।